राधे राधे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो हर एक व्यक्ति के लिए बेहद आवश्यक होने वाला है, चाहे वह व्यक्ति किसी भी धर्म से हो, किसी जाति से हो, किसी मजहब से हो, या स्त्री हो या पुरुष हो, मतलब इससे बिल्कुल भी नहीं है। यह जो वीडियो है वो हर एक व्यक्ति के लिए बेहद आवश्यक होने वाला है। इस वीडियो में जो पॉइंट है, संभवतः इसके बारे में आपको पता नहीं होगा। आपने देखा होगा कि हर एक घर में मकड़ी का जाल लगा होता है और लोग आलस्य के कारण जानबूझकर मकड़ी के जाल को साफ नहीं करते हैं। लोग इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। परंतु आपको बता दें, अगर आपके घर में भी इस प्रकार की बातें हैं, मकड़ी का जाल अगर आपके घर में भी लगा रहता है और आपके घर के लोग उसको साफ नहीं करते हैं, तो कुछ बातें हैं जो कि आपको हर हाल में जानना चाहिए। अगर आप ये नहीं जानते हैं तो बाद में आपको अफसोस होगा और फिर ऐसे वक्त में कोई भी इंसान आपकी सहायता नहीं कर पाएगा। तो उससे पहले आप वीडियो को सुने। लेकिन सबसे पहले क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है, ASTRO MANDIR को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं इस मुद्दे के बारे में। दोस्तों, आपको पता होगा या नहीं पता होगा, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार और वास्तु के अनुसार अगर आपके घर में मकड़ी का जाला लगा रहता है तो यह आपके घर में निगेटिव एनर्जी को न्योता देता है, यानी कि आपके घर में निगेटिव एनर्जी को ये बुलाता है। और इससे होता क्या है कि आपके घर में बीमारी, परेशानी, तनाव, मनमुटाव, संकट, धन की समस्या, ये सब बहुत ज़्यादा हो जाती है। आपने सुना होगा कि घर के जो बुजुर्ग लोग होते हैं वो कहते हैं कि हमेशा घर को साफ रखो, घर में कहीं भी गंदगी नहीं रहने दो। अगर घर में कहीं भी मकड़ी का जाला है तो फटाफट उसको साफ कर दो, क्योंकि उनको पता रहता है कि मकड़ी का जाल जिस घर में होता है उस घर के लोग दरिद्र हो जाते हैं, उस घर के लोग गरीब हो जाते हैं और मानसिक रूप से वो विक्षिप्त हो जाते हैं। उनका जो माइंड होता है वो उनका साथ ज़्यादा नहीं देता है। आपको पता होगा कि अगर जिस घर में मकड़ी का जाल या फिर गंदगी बहुत ज़्यादा रहती है उस घर के लोग बहुत ज़्यादा आलसी हो जाते हैं, उनका स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है, उनके माइंड में हमेशा निगेटिव बातें दौड़ती रहती है, यानी कि मानसिक रूप से भी लोग स्वस्थ नहीं होते हैं। उस घर के जो लोग होते हैं उनका दिमाग भी सही तरीके से काम नहीं करता है और जो सोचने की क्षमता होती है वो भी उनका कमज़ोर हो जाता है। उस घर में भी तनाव बहुत ज़्यादा होता है, उस घर की स्थिति सौहार्दपूर्ण नहीं रहती है और घर के लोग आपस में टकरा जाते हैं और परिवार की शांति भंग हो जाती है।
ऐसे घर के जो लोग होते हैं वो मानसिक रोग के शिकार हो जाते हैं, यानी कि मानसिक रूप से भी लोग बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं। जिस घर में मकड़ी का जाल रहता है या गंदगी रहती है उस घर में कभी भी माता लक्ष्मी, भगवान कुबेर, भगवान गणेश, जो भी देवता होते हैं वो नहीं जाते हैं। और अगर ये देवता नहीं जाएंगे तो उस घर में धन नहीं जाएगा, बुद्धि का विकास नहीं होगा, शिक्षा नहीं जाएगा और फिर ऐसा घर जंगल के समान हो जाएगा। यानी कि ऐसे घर में जो भी लोग रहेंगे उनके जीवन में हमेशा रुकावट बहुत ज़्यादा आएगी और उन लोगों को उनका स्वास्थ्य भी साथ बिल्कुल भी नहीं देगा। तो अगर संभव हो तो आपको हमेशा अपने घर को, पूरे घर को साफ रखना चाहिए और अपने घर से हमेशा मकड़ी के जालों को, गंदगी को आपको saaf safai पर में बहुत ध्यान देना चाहिए और इन चीज़ों को हमेशा अपने घर से एकदम दूर रखना चाहिए। दर्शकों, अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूँ अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में आपको जय महादेव कमेंट कर देना है, वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।